प्रश्न नंबर एक, शीला 12 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से अपनी साइकिल द्वारा अपने घर से पाठशाला 20 मिनट में पहुँचती है। कितने समय में? 20 मिनट में। उसे 15 मिनट में पहुँचने के लिए किस चाल से साइकिल चलाना होगा? देखिए 12 चाल लिखेंगे और समय लिखेंगे, यानी चाल कितनी ले लेते हैं? 12 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से, तो कितने समय में पहुँच जाती है? 20 मिनट में। समय दिया है हमारा मिनट में। अब कह रहा है उससे अगर 15 मिनट में पहुँचना है, यानी 15 मिनट में पहुँचना है, तो उसे किस चाल से साइकिल चलाना होगा? देखिए यहाँ पर ऐसे हम डाटा बना लेते हैं। देखिए चाल दिया है, अगर शीला जो 12 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से जाती है तो अपने घर से पाठशाला 20 मिनट में पहुँचती है। अगर उसे 15 मिनट में पहुंचाना हो तो वो किस चाल से साइकिल चलाएगी? अब ये अभ्यास चल रही है सात बी, जो प्रतिलोम का नियम का पालन करती है। प्रतिलोम माने मीन्स क्या होता है? उल्टा। उल्टा जैसे मान लेते हैं, देखिए यहाँ पर जब चाल थी 12, अगर 12 की स्पीड से जा रही है तो कितना समय लेती है? 20 मिनट। अगर हमको 15 मिनट में पहुँचना हो, यानी इसका आंसर कितना है? देखिए समय यहाँ पर पहले 20 मिनट था, अब समय कितना हो गया है? 15 मिनट। यानी इधर जो समय हो है हमारा कम पड़ रहा है, और जबकि समय कम पड़ रहा है तो ऐसे नहीं चाल भी कम होगी, चाल उसके विपरीत, इधर समय कम पड़ रहा है तो इधर चाल बढ़ बढ़ेगी। इसके इसे कहते हैं प्रतिलोम। जब इधर चाल बढ़ेगी तो समय घटेगा, और जब समय बढ़ेगा तो चाल घटेगा। इसे कहते हैं प्रतिलोम। प्रतिलोम मीन्स उल्टा। अब देखते हैं स्टूडेंट जो इसे लगाएँगे तो प्रतिलोम के नियम का जो सिंबल होता है ये इस प्रकार होता है। अब इसको कैसे हल करते हैं तो लिखेंगे सबसे पहले 12 अनुपात यक्स, फिर समानुपात ये 15 अनुपात 20। अब इसकी इसकी गुणा करेंगे, यानी यक्स गुणे 15 बराबर मध्य पदों की गुणा होगी और फिर बाह्य पदों की, यानी 20 गुणे 12। तो इसको जब हम हल करेंगे तो यक्स बराबर 20 गुणे 12 बटे ये 15 जो है गुणे में यहाँ पर चला जाएगा बटे में। अब इसको हम काट लेंगे, 5 से काटेंगे ये 3 आ जाएगा, ये पाँच चक्कू 20। अब इसको 3 से काटेंगे तो ये आ जाएगा हमारा तीन चक्कू बारह। अब इसकी जब गुणा करेंगे तो चार चक्कू सोलह किलोमीटर प्रति घंटा, ये हमारा आंसर हो जाएगा। अब एक दूसरी इसकी ट्रिक ये है, देखिए वो ट्रिक ये है कि जब प्रतिलोम का नियम होता है तो प्रतिलोम में गुणा क्या होती है, बराबर होती है। जैसे देखिए ये 12 की स्पीड से जा रहा था तो कितना समय लेता था, 20 मिनट। अगर उसे 15 मिनट में पहुँचना हो तो किस स्पीड से जाएगा, तो 16 की देखिए ये कितना हो गया 240, तो यहाँ पर 16 लिखेंगे और 16 15 की गुणा कर देंगे 240, इसकी गुणा क्या होती है, बराबर। और दूसरा नियम दूसरा नियम ये होता है, देखिए डायरेक्ट बारह, अगर बारह की स्पीड से जा रहा है तो कितना समय लेता है? बीस मिनट। अगर हमको बी पंद्रह मिनट में पहुँचना है, यानी हमको चाल क्या होगा? बढ़ाना होगा। यानी आंसर क्या होगा हमारा? देखिए हमारा समय कम पड़ रहा है तो चाल क्या होगी हमारे? बढ़ाएँगे। तो जब हमारा आंसर ज़्यादा आएगा तो ज़्यादा के लिए क्या करते हैं? कम दर्जा नीचे, जिसमें दो दिया हो। इसमें दो संख्याएँ दी हुई है तो जब आंसर हमारा ज़्यादा आएगा तो ज़्यादा के लिए कम दर्जा नीचे, और जब कम आएगा तो कम के लिए बड़ा दर्जा नीचे। ये हमारा आंसर हो गया। प्रश्न नंबर आठ, अड़तालीस किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चलकर एक कार किसी दूरी को दस घंटे में तय करती है। उसी दूरी को मात्र आठ घंटे में तय करने के लिए कार की चाल क्या होगी? देखिए, जो चाल 48 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से है चलकर 10 घंटे में तय करती है। किस घंटे में? दस दस। उसी दूरी को मात्र आठ घंटे में अगर तय करना हो तो उसकी चाल ज्ञात कीजिए। चाल को क्या मान लेंगे? यक्स। अब यहाँ पर ध्यान रखना, जब 10 घंटे में पहुँचना था तो 48 की स्पीड, और जब हमारा यहाँ पर समय कम हो रहा है तो चाल क्या होगी? बड़ी है, बढ़ेगी। इसे हम विपरीत कहते हैं। अब दूसरे नियम से ये देखिए, यहाँ पर देखिए जब 10 घंटे में जाना था तो 48 आ रहा था आंसर, और जब 8 घंटे में जाना है तो हमें चाल बढ़ाने की, बढ़ानी होगी। तो जब चाल ज़्यादा होगा, जब चाल ज़्यादा होगा या आंसर ज़्यादा आएगा तो आंसर ज़्यादा के लिए कम दर्जा नीचे, कम दर्जा नीचे। जब हल करते हैं वहां पर ये नियम लगता है। प्रतिलोम का देखिए ये इससे जो कम दर्जा नीचे है बड़ा दर्जा नीचे, इस नियम से चाहे प्रतिलोम वाला सवाल हो या सिंपल वाला सवाल हो, दोनों नियम से दोनों लग जाते हैं सवाल। अब देखिए यहाँ पर हम जब इसको हल करेंगे तो सबसे पहले लिखेंगे 48 अनुपात यक्स, फिर समानुपात, फिर ये आठ, फिर दस। जब प्रतिलोम वाला नियम होता है तो इस प्रकार सिंबल लगता है, और जो समान सिंपल वाला होता है तो दोनों ऊपर से लगते हैं। अब देखिए ये मध्य पदों का गुणाफल यानी यक्स गुणे आठ और बाह्य पदों का गुणनफल अड़तालीस गुणे दस। तो यक्स बराबर हो जाएगा अड़तालीस गुणे दस, और ये जो गुणे में है इधर आएगा बटे में छः आ गया, यानी ये छः दहा साठ किलोमीटर प्रति घंटा। ये हमारा आंसर हो जाएगा। प्रश्न नंबर तीन, सुनीता प्रतिदिन चार घंटे बुनाई करके आठ दिन में एक स्वेटर पूरा करती है। यानी चार घंटे प्रतिदिन बुनाई करके आठ दिन में स्वेटर पूरा करती है। यदि छह दिन में स्वेटर पूरा करना हो, यानी छह दिन में स्वेटर पूरा करना हो तो प्रतिदिन उसे कितने घंटे बुनना होगा? तो मान लेते हैं यस। तो देखिए प्रतिलोम का नियम क्या होता है, नीचे को फिर ऊपर को। अब लिखते हैं, पहले इसको लिख लेते हैं चार अनुपात यक्स, फिर समानुपात, अब यक्स छः, फिर ऊपर की तरफ आठ। अब इसमें क्या होता है, पहले मध्य पदों का गुणनफल यानी यक्स गुणे छः और फिर बराबर बाह्य पदों का गुणनफल।
अब लिखेंगे यक्स बराबर चार गुणे आठ बटे छः। अब देखिए इसको काट देते हैं किसी संख्या, अगर किसी संख्या से कट रहा है दो से काटेंगे दो, ये आ जाएगा तीन, ये आ जाएगा आठ दूनी सोलह बटे तीन। जब हम इसको तीन से सोलह को भाग देंगे तो आ जाएगा तीन पचे पंद्रह, पाँच सही एक बटे तीन घंटे। अब देखिए इसको हम ब्रेक करेंगे यानी तोड़ेंगे तो देखिए तोड़ना मतलब होता है पाँच घंटा यानी पाँच सही एक बटे तीन घंटा, तो इसको हम लिख सकते हैं पाँच घंटे प्लस एक बटे तीन घंटे, इसको अलग अलग ब्रेक कर सकते हैं। अभी देखिए पाँच घंटे तो पाँच घंटे हैं। अब इसका कहना है कि एक घंटे को तीन जगह बांटो, यानी एक बटे तीन घंटे के जगह अगर हम मिनट लिख दें तो कितना लिखेंगे साठ, और इसको तीन से काटेंगे कितना आ जाएगा बीस, तो हम इसे लिखेंगे ये मिनट आ गया, यानी पाँच घंटे बीस मिनट, ये हमारा आंसर हो जाएगा। नंबर चार, छह मजदूर एक कमरा सात दिन में बना सकते हैं, यानी छह मजदूर एक कमरा कितने दिन में बना सकते हैं? सात दिन में। इक्कीस मजदूर यानी इक्कीस मजदूर कितने दिन में बना सकते हैं, यानी यक्स दिनों में। तो प्रतिलोम का हम निशान लगाएँगे, तो सबसे पहले लिखेंगे छह अनुपात इक्कीस, फिर क्या होता है समानुपात यक्स अनुपात सात। इसमें मध्य पदों का गुणनफल बाह्य पदों का गुणनफल, यानी मध्य पदों का गुणनफल बराबर होता है बाह्य पदों का गुणनफल। तो यक्स बराबर सात गुणे छः, ये इक्कीस जो बटे गुणे में है इधर जाएगा बटे में, तो सात से काटेंगे सात रुक इक्कीस, तीन से काटेंगे यानी दो, तो हमारा आंसर कितना आ जाएगा दो दिन, यानी इक्कीस मजदूर दो दिन में तैयार कर देंगे। प्रश्न नंबर पाँच, पैंतालीस आदमी एक काम को सत्ताईस दिन में पूरा करते हैं, यदि इक्यासी आदमी उसी काम में लग जाएँ तो कितने दिन में पूरा करेंगे? यानी हम आदमी लिखेंगे, आदमी कितने हैं हमारे पैंतालीस, तो दिन कितने लगते हैं सत्ताईस। अगर यदि इक्यासी आदमी उसी काम में लगा जाए लगाया जाए तो दिन कितने मान लेते हैं यक्स। इसमें प्रतिलोम का नियम का पालन करेगा। देखिए क्या होता है, पैंतालीस अनुपात इक्यासी फिर समानुपात यक्स अनुपात सत्ताईस। अब देखिए इसमें मध्य पदों की गुणनफल गुणा बराबर होती है बाह्य पदों की गुणा के बराबर। अब ये जो इक्यासी गुणे में है उधर जाएगा, कहाँ पर जाएगा, बटे में जाएगा। सत्ताईस एक कम सत्ताईस, सत्ताईस तिया इक्यासी, तीन से जब पैंतालीस को काटेंगे तो आ जाएगा हमारा पंद्रह दिन, यानी ये हमारा कितने दिन में हो जाएगा, पंद्रह दिन में काम हो जाएगा। ये हमारा आंसर हो गया।
प्रश्न नंबर छह, एक मोटर कार एक स्थान से दूसरे स्थान तक 40 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चलकर तीन घंटे में पहुँचती है, यानी चाल 40 किलोमीटर प्रति घंटा, समय कितना लगता है? तीन घंटे में। यदि वह 30 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चले तो वह कितने घंटे में पहुंचेगी? तो मान लेते हैं यक्स, और प्रतिलोम का सिंबल लगा देते हैं। फिर क्या करेंगे, इसको लिखेंगे 40 अनुपात 30, फिर समानुपात यक्स अनुपात तीन। अब मध्य पदों का गुणनफल यानी 30 गुणे यक्स और बाह्य पदों का गुणनफल यानी 40 गुणे तीन, तो यक्स बराबर ये जो 30 गुणे में है उधर चला जाएगा हमारा बटे में, जीरो से जीरो कट गया और ये तीन से तीन यानी चार घंटे में पहुँच जाएगी। जब वो तीस की स्पीड से जाएगी तो चार घंटे का समय लगेगा। ये हमारा आंसर। प्रश्न नंबर सात, एक किले में 700 ग्राम प्रतिदिन प्रति सिपाही के हिसाब से बयालीस दिन का भोजन है, यानी अगर 700 ग्राम दिया जाए तो भोजन कितने दिन तक चलेगा? बयालीस दिन तक। यदि प्रतिदिन का भोजन 600 ग्राम प्रति सिपाही कर दिया जाए, यानी 700 की जगह कितना कर दिया जाए, 600 ग्राम कर दिया जाए, सिपाही कर दिया तो भोजन कितने दिनों तक चलेगा, यानी यक्स। तो इसको हम प्रतिलोम का सिंबल लगा लेंगे, फिर लिखेंगे 700 अनुपात 600, फिर क्या लिखा जाता है, समानुपात यक्स, फिर अनुपात बयालीस। अब इसमें क्या होता है, मध्य पदों का गुणनफल यानी 600 गुणे यक्स बराबर बाह्य पदों का गुणनफल, चाहे आगे पीछे किसी भी संख्या को लिख ले। अब यक्स बराबर हो जाएगा बयालीस गुणे सात सौ, ये जो गुणे में था इधर कहाँ जाएगा, बटे में, जीरो से जीरो कट गया। अब छः से इसको काटेंगे, छः सत्ते बयालीस, अब सात गुणे सात यानी कितना आ गया, सात सत्ते उनचास दिन। अगर 600 ग्राम भोजन दिया जाए तो हमारा भोजन कितने दिन चल जाएगा, उनचास दिन। ये हमारा आंसर हो गया। प्रश्न नंबर आठ, जब एक नल एक घंटे में 640 लीटर पानी भरता है, यानी 640 लीटर पानी भरता है, तो एक जलकुंड को भरने में 10 घंटे लगता है, यानी पानी 640 लीटर प्रति घंटा जब भरता है तो कितना समय लगता है, 10 घंटा। यदि उसी जलकुंड को दूसरे नल से 8 घंटे में भरा जाए, कितने घंटे में, 8 घंटे में, तो दूसरे नल से प्रति घंटा कितने लीटर पानी आएगा, यानी यक्स मान लेते हैं। अब इधर सिंबल लगा लेते हैं प्रतिलोम का, तो फिर लिखेंगे 640 अनुपात यक्स, फिर समानुपात 8 अनुपात 10। अब इसमें क्या होता है, मध्य पदों का गुणनफल होता है, यानी यक्स गुणे आठ बराबर बाह्य पदों का गुणनफल, तो यक्स बराबर हो जाएगा 640 गुणे दस, और ये जो गुणे में था इधर जाएगा बटे में, तो आठ से जब इसको काटेंगे तो आठ अठाई चौंसठ। अब अस्सी गुणे दस करेंगे तो आ जाएगा आठ सौ लीटर प्रति घंटा, यानी 800 लीटर प्रति घंटा। दूसरे नल से कितना पानी आ रहा है, 800 लीटर प्रति घंटा। ये हमारा आंसर। प्रश्न नंबर नौ, एक छात्रावास में 300 छात्रों के लिए 15 दिनों का राशन सामग्री थी, यानी लिखेंगे यहाँ पर छात्रों की संख्या और यहाँ पर लिखेंगे दिनों की संख्या, दिनों की संख्या। तो देखिए क्या था हमारा, छात्रों की संख्या जब 300 थी तो कितने दिनों की राशन सामग्री थी, यानी 15 दिनों की, यानी राशन सामग्री, राशन सामग्री। अब देखिए यदि अवकाश के कारण 200 छात्र बाहर चले जाएँ, देखिए अवकाश के कारण बाहर चले जाएँ या कुछ छात्र आ जाएँ तो यहाँ पर ध्यान रखना होता है 200 छात्र बाहर चले गए यानी अब कितने छात्र बचे, 100। तो अगर 300 छात्र थे तो 15 दिन तक चलता है, अगर 100 छात्र तो मान लेते हैं यस, यहाँ पर निशान लगा देंगे प्रतिलोम वाला। फिर लिखेंगे 300 अनुपात 100 समानुपात यक्स अनुपात 15। तो लिखेंगे मध्य पदों का गुणनफल बराबर बाह्य पदों का गुणनफल, इसको आगे पीछे चाहे जिसको रख लो, यक्स बराबर हो जाएगा हो जाएगा पंद्रह गुणे तीन सौ बटे सौ, सौ तिया तीन और पंद्रह तिया पैंतालीस दिन तक, यानी कितने दिन तक खाना चलेगा तब पैंतालीस दिन तक। ये हमारा आंसर हो गया। प्रश्न नंबर दस, चालीस किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से एक टेंपो पाँच घंटे में यात्रिकों से नियत स्थान पर पहुँचा देता है, यानी जब चाल चालीस किलोमीटर प्रति घंटे की चाल होती है तो समय कितना लगता है, पाँच घंटे में। यदि उस टेंपो की चाल पच्चीस किलोमीटर प्रति घंटा हो तो उस यात्री को कितने घंटे में पहुँचा देगा, यानी यक्स। तो इसमें हम प्रतिलोम वाला नियम लगाएँगे, तो लिखेंगे चालीस अनुपात पच्चीस समानुपात यक्स अनुपात पाँच। तो मध्य पदों का गुणनफल यानी यक्स गुणे पच्चीस बराबर होता है बाह्य पदों का गुणनफल। तो लिखेंगे यक्स बराबर पाँच गुणे चालीस, और ये जो इधर गुणे में था इधर आएगा बटे में, पाँच से काटेंगे पाँच आ जाएगा, पाँच से काटेंगे ये आठ आ जाएगा, यानी आठ घंटे का समय लेगा। ये हमारा आंसर हो गया। प्रश्न नंबर ग्यारह कह रहा है दो कुशल श्रमिक या तीन अकुशल श्रमिक एक काम को बीस दिन में, देखिए बीस दिन में काम होगा, या तो फिर दो कुशल श्रमिक लगा लो या कह रहा है तीन अकुशल यानी बिना एक्सपीरियंस के। तो लिखेंगे यहाँ पर हम दो कुशल श्रमिक बराबर हैं किसके, तीन अकुशल के, अकुशल श्रमिक के, अकुशल श्रमिक के बराबर हैं। तो ध्यान रखना अगर दो श्रमिक है तीन अकुशल श्रमिक के बराबर है, तो अगर दोनों तरफ दो से गुणा कर दें तो हो जाएगा चार कुशल श्रमिक, तो इधर भी दो से गुणा करेंगे यानी छह अकुशल श्रमिक। अगर इसमें तीन से दोनों तरफ गुणा कर दें तो इसमें तीन से गुणा करेंगे तो छह आ जाएगा, इसमें तीन से गुणा करेंगे तो नौ आ जाएगा, यानी छह कुशल श्रमिक नौ अकुशल श्रमिक के बराबर होंगे। देखिए दो कुशल श्रमिक तीन अकुशल श्रमिक के बराबर होंगे, चार कुशल श्रमिक छह अकुशल श्रमिक के बराबर, छह कुशल श्रमिक छह नौ अकुशल श्रमिक के बराबर होंगे, क्योंकि हमको सवाल में एक ही रखना होगा। तो देखिए यहाँ पर हमसे सवाल कह रहा है छह कुशल श्रमिक और एक अकुशल श्रमिक। देखिए छह कुशल श्रमिक प्लस एक अकुशल श्रमिक अकुशल श्रमिक। तो अब यहाँ पर दो प्रकार के श्रमिक हैं तो हम इनको एक ही श्रमिक बना लेते हैं। तो छह कुशल श्रमिक, छह कुशल श्रमिक किसके बराबर होते हैं? नौ अकुशल श्रमिक के बराबर। नौ अकुशल अकुशल श्रमिक के बराबर होता है। प्लस एक अकुशल श्रमिक एक अकुशल श्रमिक। तो नौ अकुशल श्रमिक, एक अकुशल श्रमिक यानी दस अकुशल श्रमिक अकुशल श्रमिक। यानी हमसे सवाल पूछ रहा है, छह कुशल श्रमिक और एक अकुशल श्रमिक उसी काम को कितने दिन में करेगा? यानी आ गया हमारा दस दस अकुशल श्रमिक। तो देखिए जो सवाल हो गया, अब हमने यहाँ पर दोनों को मिलाकर अकुशल बनाया है। क्या बनाया है? अकुशल। तो यहाँ पर हम उसी प्रकार लिखेंगे लिखेंगे अकुशल श्रमिक और यहाँ पर लिखेंगे दिन। देखिए यहाँ पर लिखा है दो कुशल श्रमिक या तीन अकुशल श्रमिक एक दिन, एक काम को बीस दिन में करते हैं। तो हम कुशल को चेंज कर लिया है, तीन अकुशल ही रखेंगे। यानी तीन अकुशल श्रमिक कितने दिन में करते हैं? बीस दिन में। और यहाँ पर सवाल में दो प्रकार के थे, छह कुशल थे और अकुशल, जिनको चेंज करके हमने सिर्फ़ अकुशल श्रमिक बना लिए। तो दस अकुशल श्रमिक कितने दिन में करेंगे? तो इसका हम समानुपात का निशान लगा लेंगे। तो इसमें क्या होता है? तीन अनुपात दस समानुपात यक्स अनुपात बीस। तो इसमें मध्य पदों का गुणनफल यानी दस गुणे यक्स बराबर बाह्य पदों का गुणनफल तीन गुणे बीस। तो यक्स बराबर हो जाएगा तीन गुणे बीस, और ये जो दस इधर है बटे में जाएगा दस दुना बीस, तीन दुना छः, छः दिन में काम हो जाएगा। ये हमारा आंसर हो गया। प्रश्न नंबर बारह, एक चींटी की लंबाई चार मिमी तथा एक टिड्डे की लंबाई चार सेंटीमीटर है। टिड्डे और चींटी की लंबाई में अनुपात ज्ञात कीजिए। देखिए हम सबसे पहले पहला सवाल लगाते हैं, टिड्डे और चींटी की लंबाई का अनुपात। तो देखिए टिड्डे और चींटी, टिड्डे और चींटी की लंबाई में अनुपात। तो टिड्डे की जो लंबाई है वो है चार सेंटीमीटर और चींटी की जो लंबाई है वो है चार मिमी, चार मिमी। तो देखिए जो सेंटीमीटर को मिमी में बदलेंगे तो लिखेंगे चार गुणे दस मिमी बटे चार मिमी। अब इसको जब काट देंगे मिमी से मिमी, चार से चार, तो यह आ जाएगा दस बटे एक यानी दस अनुपात एक, दस अनुपात। फिर सवाल आगे कह रहा है घर में पाई जाने वाली छिपकली की लंबाई बीस है और नदियों में पाया जाने वाला मगरमच्छ की लंबाई चार मीटर। मगरमच्छ और छिपकली की लंबाई में अनुपात क्या होगा? यानी मगरमच्छ की लंबाई बटे छिपकली की लंबाई में अनुपात, यहाँ पर भी लंबाई लंबाई था, टिड्डे की लंबाई और चींटी की लंबाई। तो मगरमच्छ की लंबाई कितनी है? चार मीटर और छिपकली की लंबाई है बीस सेंटीमीटर बीस सेंटीमीटर। देखिए नीचे सेंटीमीटर है, ऊपर भी सेंटीमीटर लाना होगा तो हम चार गुणे सौ सेंटीमीटर, मीटर की जगह सौ सेंटीमीटर से गुणा कर देंगे, बीस सेंटीमीटर, बीस से इसको काटेंगे, बीस पंचे सौ और चार पंचे बीस बटे एक, यानी बीस अनुपात एक। <clears throat> ये अनुपात हो गया। अब कह रहा है आगे सवाल, अनुपात क्या होगा? फिर कह रहा है क्या टिड्डे और चींटी की लंबाई, टिड्डे और चींटी की लंबाई का अनुपात और मगरमच्छ और छिपकली की लंबाई का अनुपात समान अनुपात में है, यानी ये एक ही है? नहीं, ये समानुपात में नहीं है, यानी समानुपात में नहीं है। अभ्यास सात बी the end.
दोस्तों, अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें तथा ये जो बेल आइकन का निशान है इसको ज़रूर प्रेस कर दें ताकि हमारे हर वीडियो आप तक पहुंच सके। धन्यवाद।